Hello friends, my YouTube channel handwork with Naaz में आपका स्वागत है। आज मैं फिर लेकर के आई हूँ pardehal बनाने का। Pardehal लेकर के आई हूँ, जो बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही अच्छा है और नए डिज़ाइन में है। तो आज हम आपको यही वाला डिज़ाइन बताएंगे। तो ये पिंक कलर के और रेड कलर में है, हम आपको बताएंगे। और ये tikya बना करके जोड़ा गया है। हम इसी का थोड़ा सा बनाएंगे, आपको थोड़ा सा बना करके हम आपको बताएंगे। तो आपको हम बताएंगे ग्रीन और येलो कलर में। आप कोई भी कलर ले सकती हैं। हम आपको pardehal दिखाए हैं पिंक और रेड कलर में, और हम आपको बता कर बताएंगे इसमें ग्रीन और येलो में बताएंगे कि किस तरह से ये डिज़ाइन बनाया गया है और tikya किस तरह से बनाया गया है। तो चलिए हम आपको पहले सिकरी बना करके दिखाते हैं ग्रीन कलर से। तो यहाँ पे पहले हम छः सिकरी लिए हैं। छः सिकरी लेने के बाद यहाँ पे हम फिर क्रूस के ज़रिए दोनों को ज्वाइंट कर दिए हैं। ये गोल बन चुका है। अब यहाँ पे हम लौंग फिर लेंगे। यहाँ पे चार लौंग लेंगे। चार लौंग लेने के बाद फिर यहाँ पे हम सिकरी देंगे। ये इस तरह से निकाल लेना है क्रूस के ज़रिए। और यहाँ पे फिर दो सिकरी देंगे, फिर दूसरा उसके घर में बनाएंगे। जो गोल बनी हुई है उसी में बनाते जाएंगे इस तरह से। फिर चार लेकर के फिर सिकरी दिए हैं, चार से दो सिकरी देंगे, फिर फिर इस तरह से चार लौंग लेंगे। इसी तरह से पूरे गोल में बनाना है।
यहाँ पे पहले हम ग्रीन कलर का tikya बना रहे हैं। अब इसी तरह से पूरे भर भर लिए हैं यहाँ पे। फिर सिकरी दे करके फिर यहाँ पे फिर बनाएंगे एक और। फिर इसके बाद इसको ज्वाइंट कर लेंगे। अब दोनों में ज्वाइंट कर देंगे। ये ज़्यादा झुका हुआ नहीं रहना चाहिए, एकदम सीधा रहना चाहिए tikya, तभी खूबसूरत लगेगा दिखने में, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा। अब इसको ज्वाइंट करके फिर हम ऊन को काट लिए। अब यहाँ पे फिर हम येलो कलर का ऊन लगाएंगे। ये देखिए, जो घर बनी हुई है उसी में हम फिर येलो कलर का बनाएंगे। फिर यहाँ पे हम दो सिकरी लेकर के फिर यहाँ पे चार लौंग लेंगे। ये चार लौंग लेकर के दो सिकरी दे देंगे। फिर वहीं पे दो सिकरी देने के बाद फिर वहीं पे उसी तरह बनाना है। फिर चार लौंग लेंगे यहाँ पे। ये देखिए, फिर यहाँ पे हम तीन सिकरी लेंगे। तीन सिकरी लेकर के एक घर को हटा जाएंगे। उसके बाद फिर दूसरे घर में लौंग देंगे। एक लौंग दे करके फिर तीन सिकरी लेंगे। फिर तीन सिकरी लेने के बाद फिर एक लौंग देंगे, फिर तीन सिकरी लेंगे। फिर यहाँ पे हम बनाएंगे। ये तीन लौंग ले लिए हैं हटा हटा करके। फिर यहाँ पे हम चार लौंग लेंगे। फिर इसको ज्वाइंट कर देंगे इस तरह से। जो पहले वाले लिए हैं उसी तरह यहाँ से यहाँ पे बनाना है।
फिर यहाँ पे लौंग लिए हैं। ये देखिए पूरे में बन चुकी है। चार, ये डिज़ाइन चार रहेगा। इसी तरह में पूरे में बनाना है आपको, क्योंकि हम थोड़ा सा आपको बना करके बता रहे हैं। tikya अपने हिसाब से रखना कि कितना बड़ा रखना है, कितने पे तैयार होगा। उसी तरह से ये pardehal तैयार होगा। पहले tikya बना लेना है। जितना पर, जितना बड़ा pardehal बनाना है उस हिसाब से tikya बना लेना है। तो यहाँ पे हम एक लाइन बना चुके हैं। तो इसी तरह पूरे tikya को तैयार करना है। ये देखिए pardehal बनी हुई है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में। यहाँ पे पिंक और रेड कलर के रेड का tikya बना हुआ है और उसमें पिंक का बनाया गया है डिज़ाइन, जो बहुत ही खूबसूरत लग रहा है दिखने में। इसको एक एक tikya को ज्वाइंट किया जाता है। पहले एक लाइन कर लिया जाता है, उसके बाद दूसरा लाइन, फिर तीसरा लाइन, इस तरह से करके पूरे को तैयार किया जाता है। तो दोस्तों, आप लोगों को ज़रूर समझ में आ गया होगा ये डिज़ाइन। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।
मेरी ज़मीं महबूब मेरी मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे। फीका ना पड़े कभी रंग तेरा जिस्मों से निकल के खून कहे।